नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Shravan Patwa और आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge all about में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जनजातीय कार्य मंत्रालय के अंतर्गत एकलव्य आवासीय विद्यालय में जो शिक्षकों की भर्ती निकली है उसका ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे मोबाइल से स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन से प्रिंट तक कैसे भर सकते हैं बताने वाला हूं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे द्वारा जो भी नॉलेज वाली वीडियो पोस्ट किया जाता है वह आपको हर पल मिलती रहे। आप सभी को बताना चाहूँगा, यहाँ तीन हज़ार चार सौ उन्यासी पद आउट की गई है, जिसमें सभी भारतीय नागरिक अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें वाइस प्रिंसिपल, पीजीटी, टीजीटी और प्रिंसिपल के पद शामिल हैं। जो भी अभ्यर्थी यहाँ पे आवेदन करना चाहते हैं वे इस नोटिफिकेशन को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड करेंगे और उसके बाद सारी डिटेल्स को देख लेंगे। उसके बाद ही आप सभी यहाँ पे आवेदन करेंगे। मैं इसका अलग से एक वीडियो बनाऊंगा और आपको जो है यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अप्लाई करने के लिए आपको जो है EMRS के साइट पे विजिट करना होगा। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एप्लीकेशन अवेलेबल जो है एक चार दो हज़ार इक्कीस से तीस चार दो हज़ार इक्कीस तक रहेगा। यहाँ पे आपको एडिशनल लिंक्स के अंतर्गत इंफॉर्मेशन बुलेटिन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे डिटेल्स वाली नोटिफिकेशन यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं और प्रेस रिलीज वाले नोटिफिकेशन भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सारा चीज़ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अप्लाई करने के लिए आपको अप्लाई फॉर EMRS इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप जो है यहाँ पे जहाँ से आवेदन करना है उसके होम पेज पे आप आ जाएंगे। अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और जो लोग पहले अप्लाई कर चुके हैं वे लोग यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालकर, पासवर्ड डालकर और यहाँ पे सिक्योरिटी जो भी यहाँ पे आप यहाँ पे जो देख रहे हैं, तो यहाँ पे न्यू वाले लोग न्यू रजिस्ट्रेशन बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको registration, application form, image upload और फीस पेमेंट चार चरणों में जो है आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट होगा। यहाँ पे डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन पे क्लिक करके आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे कुछ निर्देश दिए गए हैं जिसको आप लोग अच्छी तरह से देख लेंगे। उसके बाद स्क्रॉल करके जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे डिक्लेरेशन वाले भाग को क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको click here to process button पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने रजिस्ट्रेशन वाला फॉर्म दिखाई देगा, जिसमें आपको कैंडिडेट नेम, दसवीं के सर्टिफिकेट के according father's name, mother's name fill करना है। यहाँ पे जो भी आपको डेटा फिल करना है वह दसवीं के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग और यहाँ पे कैपिटल लेटर में फिल करना है। डेट ऑफ बर्थ में सबसे पहले डेट का चयन करें, उसके बाद मंथ का चयन करें, उसके बाद ईयर का चयन करें। उसके बाद आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आइडेंटिटी टाइप में किसी भी एक आइडेंटिटी टाइप यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे उसका आईडी नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स के अंतर्गत जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद आपका यहाँ पे ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर वही फिल करें जो आपका एक्टिव एवं वैलिड हो।
आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो इस चेक बॉक्स पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है ऑप्शन जो वो हाइड हो जाएगा। और यहाँ पे आपको पासवर्ड बनाना है, मिनिमम जो है आपका 8 से 13 कैरेक्टर का होना चाहिए। यहाँ पे upper case, lower case, number और स्पेशल कैरेक्टर से मिला होना चाहिए। इस तरह से आप सभी लोग यहाँ पे पासवर्ड बना सकते हैं। यहाँ पे आपको पासवर्ड को फिल करना है, उसके बाद कंफर्म पासवर्ड में वही फिल करना है। उसके बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन में आप यहाँ पे किसी भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन का आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको सिक्योरिटी आंसर यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चर कोड दिखाई दे रहा है वह आपको यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पे रिसेंट में जो आपको कैप्चर कोड यहाँ पे प्राप्त होगा उसी कैप्चर कोड को आप सभी लोग यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक मैसेज डिस्प्ले होगा, उसे आपको क्लोज कर ले कर देना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे my name, father's name, जो भी आपने डेटा फिल किया है रजिस्ट्रेशन के समय, उन सभी को आपको यहाँ पे डिक्लेयर करना है। तो चेक बॉक्स को आप सभी लोग यहाँ पे एक्टिव कर लेना है। उसके बाद आपको जो है डिक्लेरेशन में यहाँ पे I agree button पे क्लिक करना है। और एक चीज़ आपको ध्यान देना है, जो भी डिटेल्स आपका यहाँ पे फिलअप किए हैं सारी डिटेल्स को एक बार चेक कर लेना है, क्योंकि सबमिट करने के बाद फाइनल सबमिट जब आप कर देंगे तो किसी भी प्रकार का एडिट नहीं होगा। तो एक बार चेक कर लें, उसके बाद फाइनल सबमिट पे क्लिक करें। उसके बाद आपके सामने कंफर्म का एक मैसेज डिस्प्ले हो करेगा, उसमें आपको यस बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देता है, जिसमें आप नीचे आएंगे तो आपको जो है कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे फॉर्म को कंप्लीट करने के बाद या फॉर्म को कंप्लीट करने से पहले यहाँ पे verify mobile number and email ID option दिया हुआ है, जिसे आपको वेरीफाई करना जरूरी है। तो यदि आप वेरीफाई मोबाइल नंबर करना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी जो पिन दिखाई दे रहा है वह आपको यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद आपको जो है यहाँ पे सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उसे आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद आपको वेरीफाई बटन पे क्लिक करना है। यदि किसी कारणवश ओटीपी नहीं जा पाता है तो रिसेंट कोड पे क्लिक करके आप फिर से ओटीपी प्राप्त कर सकते हैं। तो वेरीफाई बटन पे मैं क्लिक करके दिखा रहा हूँ। तो इस तरह your mobile number is verified successfully option यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे फिर से आपको होम बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है। इसी तरह आपको जो है अपने ईमेल को भी वेरीफाई कर लेना है। इस तरह अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों मैंने वेरीफाई कर चुका है। उसके बाद कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपका फॉर्म यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे आपको सबसे पहले नेशनलिटी सेलेक्ट करना है, उसके बाद डोमिसाइल आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपका जो कैटेगरी है वह आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है।
कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे कैटेगरी 2 आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जिसमें आप फिजिकल हैंडीकेप्ड हैं या एक सर्विसमैन तो हैं तो यहाँ पे सेलेक्ट करें, अन्यथा आप not applicable option पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई देता है डिसेबिलिटी पीडब्ल्यूडी हैं तो यस करें, अन्यथा आप नो पे क्लिक करें। उसके बाद वेदर मिनोरिटी हैं तो यस करें, अन्यथा नो पे क्लिक करें। यहाँ पे मिनोरिटी से यदि जो लोग होंगे यस करेंगे तो उनको जो है यहाँ पे मिनोरिटी टाइप यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा, तो उसे आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। और जो लोग नहीं हैं वे लोग यहाँ नो पे क्लिक करेंगे तो ये डिसेब जो ऑप्शन है वह जो है डिसेबल हो जाएगा। अपना वैवाहिक स्थिति सेलेक्ट करना है। उसके बाद total length of service as teacher 31 मार्च 2021 के अनुसार आपके पास कितने ईयर का यहाँ पे एक्सपीरियंस है। यदि आपके पास 2 साल और 8 महीने का है तो आप यहाँ पे 2 सेलेक्ट करेंगे ईयर के अंतर्गत, और मंथ के अंतर्गत आपको जो है यहाँ पे 8 सेलेक्ट करना है। और जिस पोस्ट के लिए आप यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं उसमें यदि अनुभव रिक्वायर्ड नहीं है तो आप यहाँ पे 0 0 सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप किस पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं वह आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपका सब्जेक्ट यहाँ पे not applicable दिखाई दे रहा है तो उसे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो आपको लैंग्वेज कौन-कौन सी आपको आती है यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। इस तरह से आप यहाँ पे अपने लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर दिखाई देगा जिसमें हिंदी इंग्लिश है तो आप अपने मीडियम को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एग्जाम सेंटर 4 जगह आपको सिलेक्ट करना है, जिसमें सबसे पहले आपको स्टेट सेलेक्ट करना है। उसके बाद उस स्टेट के अंतर्गत आपको यहाँ पे एग्जाम सिटी शो करेगा, वह आपको सेलेक्ट करना है। आप यहाँ पे अलग-अलग राज्यों के लिए भी एग्जाम सिटी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद एजुकेशन डिटेल्स के अंतर्गत आपको 10वीं का सबसे फिल करना है। यहाँ पे पास स्टेटस में आपको पास दिखाई देगा। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग, उसके बाद स्ट्रीम दिखाई देगा बाय डिफॉल्ट। उसके बाद मीडियम कौन सा था वह आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद यूनिवर्सिटी बोर्ड यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपका रिजल्ट पास था, परसेंटेज था या सीजीपीए था वह आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे परसेंटेज में होगा तो टोटल मार्क्स, ऑब्टेंड मार्क्स, उसके बाद यहाँ पे मार्क्स ऑटोमेटिक काउंट हो जाएगा। उसके बाद आपका इंस्टीट्यूट नेम एंड एड्रेस जो है, आपने जिस संस्था से आपने 10वीं का पढ़ाई किया है उसका आपको नेम एंड एड्रेस अच्छी तरह से फिल कर लेना है। इसी तरह आपको अपना 12वीं का भी फिल कर लेना है अच्छी तरह से। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स भी आपको उसी तरह फिल कर लेना है। उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट भी आपको फिल करना है। यदि एक चीज़ आपको ध्यान देना है, यदि आप अपेयरिंग वाले हैं तो भी आप यहाँ पे डिटेल्स फिल कर सकते हैं। उसके बाद यदि आपके पास एनी अदर क्वालिफिकेशन डिटेल्स है तो आप यहाँ पे फिल करें, अन्यथा not applicable option को सिलेक्ट करें। उसके बाद जब आप नीचे आएंगे तो आपके पास ऑप्शन आएगा EMRS का, यदि आप हैं तो यस करें, अन्यथा आप नो करें।
उसके बाद एस टेट और सेंट्रल टेट यदि आप क्वालिफाई हैं तो आपको यहाँ पे यस करना है, अन्यथा आपको नो करना है। यदि आप यस करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का डिटेल्स फिल करना होगा। यहाँ पे ईयर, कौन से ईयर में आपने पास किया, उसके बाद आपको जो है सर्टिफिकेट नंबर, रोल नंबर आपको यहाँ पे फिल करना होगा। यदि आप नहीं हैं तो नो पे क्लिक करेंगे। यदि आप एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स के अंतर्गत एम्प्लॉयड हैं तो यहाँ आपको सेलेक्ट करना है करंटली एम्प्लॉयड, अन्यथा आप अनएम्प्लॉयड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको सिक्योरिटी पिन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसे आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद आपको अपनी सारी डिटेल्स को एक बार चेक कर लेना है, उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने एक मैसेज डिस्प्ले होगा जिसमें आपको क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद आपको particular check list to be verified आपको यहाँ पे वेरीफाइड करना है। जो भी आपने डिटेल्स फिलअप किए हैं सारे चेक बॉक्स को आपको एक्टिव कर लेना है। एक्टिव करने के बाद आपको जो है नीचे आना है और I agree button पे क्लिक करना है। यदि किसी भी प्रकार का गलत है तो आप एडिट एप्लीकेशन फॉर्म डाटा पे क्लिक करके एडिट कर सकते हैं और सभी चीज़ें सही हैं तो आपको फाइनल सबमिट बटन पे क्लिक करना है। ध्यान देना है फाइनल सबमिट करने के बाद किसी भी तरह का एडिट नहीं होगा, आप उससे पहले एडिट कर सकते हैं। फाइनल सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद कंफर्म का एक मैसेज डिस्प्ले होगा, उसमें आपको यस बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे अपलोड इमेजेस का ऑप्शन दिखाई देगा, इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा जिसमें आपको फोटोग्राफ यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट में मिनिमम जो है 10 और मैक्सिमम जो है 200 केबी के अंतर्गत आपको यहाँ पे अपलोड करना है। थंब इंप्रेशन आपको इसी फॉर्मेट में और इसी साइज में जो है आपको यहाँ पे अपलोड करना है। और सिग्नेचर भी आपको जेपीजी फॉर्मेट में मिनिमम 4 केबी और मैक्सिमम जो है 30 केबी के अंतर्गत आपको अपलोड करना है। और कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको पीडीएफ में मिनिमम जो है 50 केबी और मैक्सिमम जो है 300 केबी का अपलोड करना है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिनिमम 50 और मैक्सिमम जो है 300 केबी का पीडीएफ फॉर्मेट में आपको यहाँ पे अपलोड करना है। सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आपको सबमिट एंड प्रीव्यू बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने प्रीव्यू ऑफ अपलोड डॉक्यूमेंट्स का भाग दिखाई देगा जिसमें आपको चेक एंड वेरीफाई ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसमें आपको फोटोग्राफ, थंब इंप्रेशन, सिग्नेचर एवं कैटेगरी सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट को सेल्फ वेरीफाइड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी पिन को फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे चेक बॉक्स को एक्टिव करना है। उसके बाद अपलोड बटन पे क्लिक करना है। अपलोड करने के बाद आपके सामने all selected document upload successful का एक मैसेज डिस्प्ले होगा जिसमें आपको ओके बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा जिसमें registration form complete, application form complete, upload document यहाँ पे कंप्लीट, साथ ही यहाँ पे एप्लीकेशन फीस पेमेंट जो है कंप्लीटेड दिखा रहा है क्योंकि यह एसटी कैटेगरी से अप्लाई हुआ था। जो अभ्यर्थी यहाँ पे आवेदन करेंगे और जो फीस के लिए एप्लीकेबल होंगे तो उनको यहाँ पे फीस पेमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा जिसमें आप फीस पेमेंट करने के बाद ही आपका जो है फॉर्म पूरी तरह से कंप्लीट फिलअप माना जाएगा। तो आपको यहाँ पे फीस पेमेंट करने का बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन मिलेंगे, आप लोग आसानी से यहाँ पे फिल फीस पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे जो डाउनलोड कन्फर्मेशन पेज दिखाई दे रहा है, इसमें जब आप क्लिक करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वह इस तरह का डाउनलोड हो जाएगा, जिसे आप लोग अपने पास सुरक्षित सेव करके रख लेंगे। साथ ही यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन प्रोसेस स्टेटस से संबंधित यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, जिसका आप लोग अच्छी तरह से डाउनलोड करके देख सकते हैं। जो लोग अपने मोबाइल के माध्यम से इस फॉर्म को भरना चाहते हैं उनको मैं बता दूं, अपने मोबाइल में ब्राउजर को ओपन करें। उसके बाद राइट हैंड साइड के टॉप में जो तीन डॉट बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डेस्कटॉप साइड और मोबाइल साइड का ऑप्शन दिखाई देगा, उससे आप लोग इनेबल कर लेंगे। उसके बाद आपका पेज जो है डेस्कटॉप की भांति ओपन होगा, तो आप लोग आसानी से मोबाइल के माध्यम से भी भर सकते हैं। आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें एवं दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करना न भूलें। Thanks for watching. और साथ ही किसी भी तरह का डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें। Thank you.